널 향한
그러네.
Welcome dear rockers, आज हम आपके लिए लेकर आए हैं एक नई सीरीज जिसका नाम है I am not a robot. तो सीरीज के पहले पार्ट की शुरुआत में मिंक्यू नाम के एक बहुत अमीर व्यापारी को दिखाते हैं जिसको एक अजीब सी बीमारी है। जब भी मिंक्यू किसी इंसान को टच करता है तो उसके शरीर पर अजीब से धब्बे आने लगते हैं और कुछ समय बाद ही उसको सांस लेने में भी काफी तकलीफ होने लगती है। अगर उसका कोई बुरा दिन हुआ तो इस बीमारी की वजह से वो अपनी जान भी खो सकता है। मिंक्यू की सबसे बड़ी इच्छा है कि वो किसी को गर्लफ्रेंड बनाए, लेकिन अपनी बीमारी के कारण वो लड़कियों से मिल भी नहीं सकता है। अपनी बीमारी की वजह से ही वह अपने घर में पंद्रह सालों से अकेले रह रहा है। मिंक्यू का अपना खुद का एक डॉक्टर होता है जिसका नाम है डॉक्टर ओह, और मिंक्यू सिर्फ उसी पर विश्वास करता है। डॉक्टर भी मिंक्यू की बीमारी का इलाज बहुत समय से ढूंढ रहा है, लेकिन उसकी सभी कोशिशें बेकार होती रहती है। इसलिए डॉक्टर ओह मिंक्यू को बोलता है, भाई तुम्हें मान लेना चाहिए कि तुम्हें अपनी सारी जिंदगी अकेले ही बितानी पड़ेगी। और ऐसा बोलते हुए डॉक्टर मिंकू को एक स्मार्ट वॉच देता है। मिंकू को कितनी ज्यादा एलर्जी हो रही है इसका पता स्मार्ट वॉच से पता लगाया जा सकता है। अगर घड़ी में नीला कलर आता है तो उसको एलर्जी नहीं है। पीला कलर आने का मतलब है कि मिंकू को थोड़ी बहुत एलर्जी हुई है, और ऑरेंज कलर होते ही मिंकू को सांस लेने में दिक्कत होने लगेगी। और सबसे खतरनाक है लाल कलर, जिसका मतलब होगा कि मिंकू कुछ ही मिनट्स में मर जाएगा। लेकिन मिंकू को कभी भी इतनी ज्यादा एलर्जी नहीं हुई है कि स्मार्ट वॉच पर लाल रंग आ जाए। अब एक दिन प्रोफेसर होंग नाम के एक बहुत ही होशियार साइंटिस्ट मिंक्यू से संपर्क करता है। वो बोलता है, मैंने और मेरी टीम ने मिलकर एक बहुत ही आधुनिक और होशियार रोबोट बनाया है जिससे मिंक्यू आप अपने घर के सभी काम करवा सकते हो। अब जैसा कि वो एक रोबोट की बात कर रहा है, इसीलिए मिंक्यू को एलर्जी भी नहीं होगी। और यही नहीं, और इस रोबोट की कीमत है एक अरब वन। मिंक्यू को लगता है कि ये सब कोई बहुत बड़ा घोटाला है, लेकिन फिर भी वो लैब में प्रोफेसर होंग से मिलने चला जाता है। जैसे वो लैब में पहुंचता है तो उसका स्वागत एक रोबोट करता है। वो रोबोट बिल्कुल एक सुंदर लड़की की तरह दिख रहा होता है। वो रोबोट बोलती है, मेरा नाम है ए जी थ्री, मैं बहुत आधुनिक ए आई रोबोट हूँ और मेरे को प्रोफेसर होंग ने बनाया है। मिंक्यू उस रोबोट को देखकर बहुत हैरान हो जाता है कि वाह भाई, ये तो कुछ नई चीज है। और जब वो रोबोट को टच करता है तो उसको कोई एलर्जी भी नहीं होती। और इस नई खोज से उत्साहित होकर मिंक्यू बताता है कि मैं ए जी थ्री को खरीदना चाहूंगा और साथ ही नए रोबोट बनाने में पैसे भी लगा सकता हूं, लेकिन पहले मैं रोबोट की एक बार जांच करना चाहता हूं। उसी रात लैब में बदकिस्मती से एक बुरा हादसा हो जाता है। प्रोफेसर की टीम के एक आदमी ने गलती से ए जी थ्री के प्रोसेसर पर सोडे की एक बूंद गिरा दी होती है, जिसकी वजह से ए जी थ्री में शॉर्ट सर्किट हो जाता है। और अब इससे प्रोफेसर और उसके साथी बहुत निराशा में डूबे हुए हैं, क्योंकि ए जी थ्री को ठीक करने में काफी दिन लग जाएंगे और इस वजह से ए जी थ्री को वो कल एम क्यू के पास नहीं भेज सकते, और ऐसा होने से ए जी थ्री को बेचने वाली डील भी कैंसिल हो सकती है। अगले दिन प्रोफेसर वोंग एक नया प्लान बनाता है। वोंग की एक गर्लफ्रेंड हुआ करती थी जिसका नाम जिया है, और ए जी थ्री का चेहरा और शरीर बिल्कुल जिया जैसा ही बनाया गया है। अब जैसा कि रोबोट बिल्कुल जिया की तरह दिखती है, इसीलिए वोंग अपनी पुरानी गर्लफ्रेंड जिया से मिलने जाता है। दोनों की मुलाकात थोड़ी अटपटी रहती है। पता लगता है कि जिया कुछ समय से पैसों की दिक्कत से गुजर रही है, इसलिए वोंग जिया को एक करोड़ रुपए देने की बात करता है।
और बोलता है, जी हाँ, अगर तुम एक दिन के लिए रोबोट बनने की एक्टिंग करोगी तो मैं तुम्हें एक करोड़ रुपए दे दूंगा। जिहा अपने पुराने बॉयफ्रेंड के लिए कुछ नहीं करना चाहती थी, लेकिन जैसा कि उसको पैसों की बहुत जरूरत है, इसलिए वो इस काम के लिए हाँ कर देती है। इसके बाद प्रोफेसर वोंग जिहा को अपनी लैब में लेके जाता है और वहां एजी थ्री रोबोट दिखाता है। इसके बाद सभी वैज्ञानिक मिलकर जिहा को बिल्कुल एजी थ्री जैसा ही बना देते हैं और जिहा के शरीर पर एक कवच भी लगा दिया होता है। उसको एक नई विग लगाई जाती है और साथ ही उसकी आंखों में लेंसेज भी लगाए जाते हैं। उसको लगाए ये लेंस कैमरा की तरह काम करेंगे और इन कैमरा की मदद से प्रोफेसर और उसकी टीम सभी चीजों पर नजर रख पाएगी। वैज्ञानिकों की टीम जिहा को निर्देश भी भेज सकती है। सभी निर्देश लिखकर या वीडियो के जरिए जिहा के लेंस पर आ जाएंगे। अब अगले दिन जिहा को समय के हिसाब से मिंकू के घर पहुंचा दिया जाता है। जैसा कि मिंकू दरवाजा खोलता है तभी जिहा बिल्कुल हैरान होकर वापस अपने डब्बे में चले जाती है। पता लगता है कि जिहा पहले भी मिंकू से मिल चुकी है, तब वो खाना डिलीवर करने का काम किया करती थी। उस समय उनका मिलना कुछ ज्यादा अच्छा नहीं रहा था क्योंकि मिंकू पैसे दिए बिना ही वहां से जाने लगा था। लेकिन असलियत में तो बेचारा मिंकू किसी इंसान को छूने से बचना चाहता था। अब मिंकू जल्दी से प्रोफेसर को फोन करता है और पूछता है, ये सब क्या चल रहा है? वोंग एक बढ़िया सा बहाना बनाता है कि एजी थ्री दो तरह से काम करती है, एक ऑपरेशनल मोड में है और दूसरा फ्रेंड मोड में। ऑपरेशन मोड में एजी थ्री सिर्फ काम करती है, लेकिन फ्रेंड मोड में एजी थ्री एक इंसान की तरह रहती है और आपके साथ दोस्तों की तरह व्यवहार करती है। वो अपनी बातों को जारी रखते हुए बोलता है, रोबोट अभी फ्रेंड मोड में है, लेकिन आप उसको ऑपरेशनल मोड में डाल सकते हो, आपको बस एक बटन दबाना होगा। बेचारा हमारा शरीफ सा मिंक्यू प्रोफेसर की बातों का विश्वास कर ही लेता है और रोबोट की गर्दन के पीछे लगे बटन को दबा देता है। जब जिहा ठीक हो जाती है, मिंक्यू देखना चाहता है कि रोबोट कितनी होशियार है। तभी प्रोफेसर की लैब में बिजली चली जाती है, जिसकी वजह से जिहा और वैज्ञानिकों का संपर्क बिल्कुल टूट जाता है। बेचारे को अब सब कुछ खुद ही संभालना होगा, लेकिन लड़की बहुत होशियार है। सबसे पहले जिहा को एक डब्बा खोलने के लिए दिया जाता है, जिसका पासवर्ड पता लगाने के लिए मैथ की मुश्किल कैलकुलस को तीन मिनट्स में हल करना होगा। साफ है बेचारी जिहा को तो कैलकुलस आती नहीं है, इसलिए वो डब्बे को तोड़ देती है, जिसकी वजह से मिंक्यू बिल्कुल चौंक जाता है कि ये क्या कर दिया इसने। इसके बाद मिंक्यू रोबोट से 10 सेकंड के अंदर एक अंडे को छिलने के लिए बोलता है और इसके लिए रोबोट किसी मशीन का इस्तेमाल नहीं कर सकती है। अब जैसा कि जिया पहले खाना बनाने वाले रेस्टोरेंट में काम किया करती थी, इसलिए वो जल्दी से अंडा छील ही देती है। मिंक्यू ये देखकर बहुत प्रभावित होता है और रोबोट की तारीफ करते हुए बोलता है, तुम तो बहुत होशियार हो। और जिया को कभी किसी ने नहीं बोला था कि तुम होशियार हो, इसलिए अपनी तारीफ सुनकर वो थोड़ा <laughs> स्माइल करती है। अब इस सब के दौरान बिजली वापस आ चुकी है, लेकिन जब वो लोग जिया के लेंस से संपर्क बनाते हैं, वो देखकर हैरान हो जाते हैं कि जिया मिंक्यू को चिल्ला चिल्ला कर डांट रही है। वो मिंक्यू को बिगड़ा हुआ बोलती है और पता लगता है कि जिया गुस्सा इसलिए है क्योंकि मिंक्यू रोबोट की छाती को घूर रहा था। मिंक्यू ने ऐसा इसलिए किया क्योंकि उसको लगता है कि रोबोट की छाती कल से बड़ी दिख रही है। वो रोबोट की छाती खोलकर बैटरी पैक को देखना चाहता था और इसलिए अपने हाथ बेचारे जिहा की छाती की तरफ बढ़ाने लगता है। अब यहाँ प्रोफेसर डर के मारे अपने घुटनों पर बैठ जाता है और बड़ी मुश्किल से मिंक्यू का फोन उठाता है। मिंक्यू फोन पर बोलता है, तुम किसको धोखा देने की कोशिश कर रहे हो? लेकिन तभी सभी की जान में जान आती है जब मिंक्यू बोलता है, तुम लोग बेकार क्वालिटी की बैटरी यूज कर रहे हो यार, मुझे धोखा देना चाहते हो क्या? बेकार बैटरी की वजह से आज एजी की छाती फूल गई है। प्रोफेसर कुछ देर तक तो हकलाता ही रह जाता है और फिर बोलता है, हम मैंने बैटरी में कुछ बदलाव किए हैं, इसलिए प्लीज आप रोबोट की छाती ना छेड़ें, इससे गड़बड़ी हो सकती है। इसके बाद मिंक्यू अपनी दवाई लेने जाता है, लेकिन उसका दम घुटने लगता है। वो जल्दी जमीन पर गिर जाता है और उसका शरीर बिल्कुल अकड़ने लगता है। लेकिन किस्मती से वहां जिया आकर मिंक्यू की पीठ थपथपाकर उसकी मदद करती है। जब मिंक्यू अपने होश में आता है, वो रोबोट को हैरानी से देखता रहता है। जब मिंक्यू पूछता है, तुमने मेरे ऑर्डर के बिना मेरी मदद कैसे की? तभी जिया बोलती है, मैं बिना ऑर्डर्स के बहुत सारे काम कर सकती हूँ। इसके बाद पहली बार दोनों के बीच एक शारीरिक संपर्क होता है, लेकिन हैरानी की बात तो ये होती है कि मिंक्यू को कोई भी एलर्जी नहीं होती है। अब आखिर में दिन खत्म हो जाता है और जिया को वापस लैब में लेके जाया जाता है। प्रोफेसर वोंग जिया को डांटते हुए बोलता है, आज तुमने सब कुछ गड़बड़ कर दी थी। लेकिन जिया गुस्सा हो जाती है क्योंकि उसको लगता है कि उसने सभी काम अच्छे से किया है। वो निराश है कि कभी भी उसके काम के लिए कोई उसकी तारीफ नहीं करता, इसलिए वो गुस्से में वहां से चले जाती है। जल्दी प्रोफेसर को फोन आता है कि एजी थ्री को ठीक करने का जो हिस्सा उसने मंगवाया था वो गलती से अफ्रीका चला गया है और उसको वापस आने में काफी हफ्ते लग जाएंगे। और तभी मिंक्यू का फोन आता है और बताता है कि उसको एजी थ्री पूरे एक महीने के लिए चाहिए। वो बोलता है, मैं रोबोट को अच्छे से जानना चाहता हूँ और चाहता हूँ कि रोबोट सब कुछ मेरे हिसाब से करने के लिए प्रोग्राम की जाए। अब यहाँ प्रोफेसर के पास दूसरा कोई विकल्प नहीं बचता है, इसीलिए वो दोबारा जिया को फोन करता है और कुछ हफ्तों के लिए दोबारा रोबोट की एक्टिंग करने को बोलता है। अब की बार वो जिया की तारीफ करते हुए और ज्यादा पैसे देने की बात करता है, जिसकी वजह से जिया मान भी जाती है। तब प्रोफेसर समझाता है कि जब तक एजी थ्री रोबोट ठीक नहीं हो जाती तब तक तुम्हें मिंक्यू के घर पर रोज भेजा जाएगा और हर रात रोबोट को रिचार्ज करने के बहाने तुम्हें वापस लैब में लाया जाएगा। अगले दिन बदकिस्मती से जिया को बहुत बुरे वाले दस्त लग जाते हैं। वो बहुत रोकने की कोशिश करती है लेकिन अपने पेट की गैस बाहर निकाल ही देती है। अब आवाज को सुनकर मिंक्यू बड़ी हैरानी से पूछता है, ए, ये कैसी आवाज थी? जिसके जवाब में रोबोट बोलता है कि मेरे सरकार, ये आवाज आपके फार्ट से आई है। जल्दी सारे घर में गंदी स्मेल फैल जाती है, इसलिए रोबोट बोलती है, मास्टर आपको जाकर अपने कपड़े बदल लेने चाहिए। और हमारा भोला भाला मिंक्यू उसकी बातों पर विश्वास करता है और कपड़े बदलने चला जाता है, क्योंकि उसको लगता है कि यहाँ पर इंसान तो सिर्फ मैं ही हूँ और मैंने ही किया होगा। अब मौके का फायदा उठाते हुए जिया अपना पेट साफ करने के लिए टॉयलेट जाती है। हालांकि मिंक्यू कुछ ज्यादा जल्दी वापस आ जाता है और रोबोट को आसपास न पाकर बहुत हैरान होता है। वो रोबोट को पुराने घर में ढूंढ रहा होता है और आखिर में उसको रोबोट टॉयलेट में मिलती है, जो कि मिंक्यू के महंगे वाले परफ्यूम टॉयलेट में छिड़क रही होती है। अब जिया ऐसा दिखाती है जैसा कि वो टॉयलेट की सफाई कर रही हो, लेकिन मिंक्यू को उस पर विश्वास ही नहीं होता और बोलता है, रोबोट्स पानी को छू नहीं सकते हैं। हालांकि जिया बोलती है कि मैं एक बहुत आधुनिक एआई रोबोट हूँ, मैं तो गंदे बर्तन भी साफ कर सकती हूँ।
जब मिंक्यू वहाँ से जाने वाला होता है, तभी उसका ध्यान जिहा के चेहरे से निकल रहे पसीने पर जाता है। वो इसको देखने के लिए जिहा के पास जाता है, लेकिन बेचारा खुद ही साबुन पर पैर रखकर फिसल जाता है। अब जिहा मिंक्यू की तरफ़ जाती है, लेकिन मिंक्यू को बचाने की जगह वो तो परफ्यूम की बोतल को बचाती है। बदकिस्मती से जिहा मिंक्यू के ऊपर गिर जाती है और जैसा कि उसने लोहे की प्लेट अपनी चेस्ट पर लगाई हुई है, इसलिए मिंक्यू के बुरे हाल हो जाते हैं। उसी शाम जब एआई साफ़ सफ़ाई कर रही होती है, तभी गलती से पंद्रह सालों से बना हुआ ताश का महल टूट जाता है। अब ये होता देखकर मिंक्यू दुख से चिल्लाने लगता है, लेकिन इससे पहले कि मिंक्यू कुछ बोल पाए, जिहा झूठ बोलती है कि मेरी बैटरी पांच परसेंट से कम हो गई है, इसलिए बंद होने वाली हूँ। इसके बाद मिंक्यू प्रोफेसर से मिलने जाता है और बोलता है, मैं तुम्हारी रोबोट की गलतियों से तंग आ चुका हूँ। लेकिन प्रोफेसर बोलता है, सर आपको हमारे रोबोट को थोड़ा और टाइम देना होगा ताकि वो चीजों को और अच्छे से समझ सके। और फिर भोला भाला मिंक्यू ऐसा करने के लिए मानी जाता है। अगले दिन मिंक्यू से मिलने कोई आने वाला है, इसलिए वो जिया को बाहर आने से मना करता है। उससे मिलने रायल नाम की एक लड़की आती है जो कि मिंक्यू का पहला प्यार है। हालाँकि मिंक्यू का सारा जोश ठंडा पड़ जाता है जब रायल उसके कंधे को छू लेती है। मिंक्यू अपना चेहरा छुपाने की कोशिश करता रहता है और अपनी फैलती हुई एलर्जी को किसी तरह छुपा ही लेता है। वो।